मैं इंसान हूँ, कल मैं निर्भया थी, आज मैं आसिफा हूँ कभी मुझे कोख में मार दिया, कभी पैदा होते ही कुछल दिया कभी मेरा बच्पन मुझे से छीन लिया, कभी मेरी जवानी को अपनी हवस का शिकार बना दिया कभी दहेज के नाम पर मुझे जला दिया, तो कभी अपने ही घर में नौकर सा बना दिया कभी मैं अपने खांदान या कौम की आबरू की नजर चड़ा दी गई, कभी मुझे बदले और इंतकाम के लिए उजाड दिया गया मुझे पर जल्म करने वाले मुझे किसी की बेटी समझते होंगे, किसी की मा समझते होंगे, किसी की बीवी, किसी की बहन समझते होंगे लेकिन मैं इनसान हूँ मेरी इज़द, मेरी आबरू, मेरा दर्जा, मेरी हुर्मत सिर्फ इसी लिए हो क्योंकि मैं इनसान हूँ मैं इनसान ही हूँ कल मैं निर्भया थी आज मैं आसिफा हूँ मेरा गुनाह क्या है क्या ये कि मैं एक खास कम्यूनिटी से तालुक रखती हूँ क्या ये कि मुझे कभी इस मुल्क की बेटी ही नहीं समझा गया क्या ये कि मेरा नाम आसिफा है मैं तो बस आठ साल की थी घोडों को चराने के लिए घर से निकली थी मुझे घोडे बहुत पसंद थे और अपना अकसर वक्त उनके साथ बिताती शाम के चार बज़े घोडे तो घर वापस हुए लेकिन मैं नहीं मेरे माबाप मुझे तलाशते रहे और तकरीबन एक हफते बाद उनको आखिरकार मैं मिली लेकिन उस हाल में नहीं जिस हाल में वो मुझे कभी देखना चाहेंगे अब कौन है जो उन साथ दिनों की दास्तान नहीं जानता क्या फिर भी मुझे इंसाफ नहीं मिलना चाहिए आखिर मैं इंसाफ की गुहार किस से लगाओं उस समाथ से जिसने मेरे मरने के बाद भी मेरे अपने ही गाओं में मुझे दफनाने के लिए दोगस जमीन से भी महरूम कर दिया इंसाफ के अलमबरदार वकीलों से इलेक्शन्स के वक्त हमारी हिफाज़त का वादा करने वाले मिनिस्टरों से अपने कलम की ताकत से दुनिया को बदलने का अजम रखने वाले मीडिया से या मुल्क के उन नौजवानों से जिन्होंने उन जानवरों के सपोर्ट में बड़ी बड़ी तिरंगा रैलीज निकाली लेकिन अफसोस अफसोस के वकीलों ने मेरे इंसाफ की गुहार पर पाबंदी लगा दी मिनिस्टरों और लीडरों ने जालिमों का साथ देना ज्यादा फाइदे मन समझा कुछ वर्दी वालों ने सारे सबूत मिटाने की कोशिश की मैं तो दाए और बाए के बीच का फर्क भी नहीं समझती हिंदो मुसलिम का फर्क तो बहुत दूर की बात है मैं इंसाफ की गुहार आप से लगाती हूँ दुनिया के हर इンसान से लगाती हूँ मैं भी आप ही की तरह इंसान हूँ मेरी मासूमियत को अपनी मासूमियत में टटोले मेरी आबरू को अपनी आबरू में ढूंडे मेरी ख्वाबों को अपने ख्वाबों में देखे मेरी हुर्मत को अपनी हुर्मत में तलाश करे मुझे भी अपने जैसा इनसान समझे आप मेंसे जिन लोगों ने मेरी लिए आवाज उठाई है उनको मेरा सलाम जो शमा आपने जलाई है उसको जलाए रखे जो जजबा आपने दिखाया है उसको बनाए रखे जो लड़ाई आपने छेडी है उसको जारी रखे उम्मीद है कि इस बार आपसे मुलाकात होगी